हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपकी पशु बार बार रिपीट करती है, गाभिन नहीं होती है, तो आपको क्या करना चाहिए, क्या देना चाहिए। तो दोस्तों हमारे हाथ में है PAKKA AI लिक्विड, आप देख सकते हो इसका नाम है PAKKA AI. यह एक 300 एम एल के पैक में आता है। इसकी एम आर पी देख सकते हो दो सौ दस रुपीस इसकी एम आर पी है। तो इसका यूज हम कब कराते हैं, कैसे कराते हैं, क्या फ़ायदा होता है। दोस्तों सबसे पहली बात, रिपीट ब्रीडिंग कब होती है? जब पशु के यूट्रस में समय से ओवलाइजेशन यानी समय से अंडा नहीं बनता है, समय से प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन हार्मोन्स एक्टिव नहीं होते हैं, तो, तो पशु बार-बार रिपीट करती हैं। लेकिन दोस्तों जहाँ पे आपको समस्या लगे कि आपकी पशु सही है, डिस्चार्ज सही है, इन्फेक्शन नहीं है, तो वहाँ पे आप इस PAKKA AI लिक्विड को पिला देंगे तो आपका पशु 90% प्रेग्नेंट होने, कंसीव रेट ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। बस केवल दो सौ दस रुपये इसकी एम आर पी है। उसके साथ साथ आपने देखा होगा आज के समय में 90% पशुपालक परेशान है केवल रिपीट ब्रीडिंग से। उनकी पशु काफ़ी अधिक समय से समय तक हिट में रह जाती हैं। नियमतः होता क्या है, 24 घंटे बाद हम पशु की AI करते हैं, लेकिन कोई कोई पशु 24 घंटे के बाद 48 से 72 घंटे तक हिट में ही रहती है, तो हम उसे डबल AI यानी डबल सीमन भी लगाते हैं। तो अगर आप वहाँ पे इस PAKKA AI को पिला दो तो आपको होता क्या, पशु को नॉर्मल हो जाता है, पशु ठंडा हो जाता है, जिससे डबल AI करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और कंसेप्शन रेट भी ज़्यादा हो जाते हैं। उसके साथ साथ जहाँ पे आपकी पशु हिट में तो आती है, लेकिन हिट में आने के बाद ब्लड डिस्चार्ज करती है, यानी खून देती है वजाइना से, यूट्रस से। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि AI करने से पहले ही ब्लड आ जाता है, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि AI कराने के बाद ब्लड आता है, यानी दोनों कंडीशन में ब्लड आता है पशुओं में। तो जब भी आप पशु की AI करते हो तो अगर आपने AI किया, AI कराने के बाद आप इस PAKKA AI को दे सकते हो। इसे देना कैसे होता है ये मैं आपको बताऊंगा। आप अगर गर्मी की मौसम होती है तो आप इसे गुड़ में मिलाकर रस के साथ पिला सकते हो, लेकिन अगर ठंड के मौसम है तो उसमें गुड़ का रस पशुओं को नहीं देना चाहिए, नहीं तो आपकी पशु बीमार हो जाती है। तो हम AI करने के तुरंत बाद इस PAKKA AI को पूरा एक साथ पिला देंगे, आपकी पशु 90% प्रेग्नेंट होगी, यह आपको 100% गारंटी के साथ हम बता रहे हैं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद हमारे प्यारे यूट्यूब फैमिली मेंबर।